Hello everyone, welcome to Priyanka Net Classes. So basically आज के इस लेक्चर में हम लोग paper-2 Commerce की businesseconomics की यूनिट को कंटिन्यू करने वाले हैं। businesseconomics का ये lecture-8 है। अगर आप में से किसी ने फर्स्ट 7 लेक्चर्स को मिस किया है तो मैं आपको economics की प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से जाके ज़रूर चेकआउट कीजिए। क्यों? क्योंकि मैं स्टार्ट से बोलती आ रही हूँ ये यूनिट आप सभी को डिफिकल्ट लगती है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को डिफिकल्ट लगती है, तो प्लीज़ आप इस यूनिट को पूरी सीरीज़ में देखिए, हर एक लेक्चर वाइज देखिए, आपको डेफिनेटली economics समझ भी आएगा, ईजी भी लगेगा। कमिंग टू आज का 8th lecture जो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, जिसमें मैं आपके साथ क्या डिस्कस करने वाली हूँ, price और जो डिमांड है उसका फंक्शनल रिलेशनशिप मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। But before going on that मैं बता दूँ, मेरा नाम priyankanathani है। मैंने NET and JRF crack किया हुआ है commerce सब्जेक्ट में अपने पहले ही अटेम्प्ट में 99.55 PERCENTILE के साथ। मैंने netinmanagement भी क्रैक किया हुआ है FIRST ATTEMPT में ही अपने। साथ ही साथ मैंने महाराष्ट्र SET क्वालिफाई किया हुआ है commerce सब्जेक्ट से अपने पहले ही अटेम्प्ट में। कमिंग टू आज का हमारा लेक्चर जो है price एंड डिमांड के फंक्शनल रिलेशनशिप के ऊपर। सबसे पहली पॉइंट और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो दी हुई है कि price जो है वो किसी भी कमोडिटी की जो डिमांड है उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, सबसे इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट होता है। क्यों? क्योंकि आप सोच के देखिए, आप कोई भी चीज़ मार्केट से खरीदने जाते हो, चाहे वो 1 रुपये की चीज़ हो या 1000 की चीज़ हो, सबसे पहली चीज़ जो आप पूछते हैं as a consumer, as a customer, वो क्या पूछते हैं? आप सामने वाले से उस चीज़ का price पूछते हैं। इसलिए पहली पॉइंट वही दी हुई है कि price डिटरमाइन करता है किसी भी कमोडिटी की कि उस कमोडिटी की डिमांड क्या हो सकती है। कमिंग टू सेकेंड पॉइंट जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसमें मैंने दिया हुआ है कि कंज्यूमर्स नॉर्मली क्या करते हैं, कंज्यूमर्स नॉर्मली अगर किसी प्रोडक्ट का price कम है तो कंज्यूमर्स क्या करते हैं, उस प्रोडक्ट को लार्ज क्वांटिटीज़ में परचेज करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, अगर price कम है तो आप लार्ज क्वांटिटीज़ में परचेज करते हो, और अगर वही किसी चीज़ का price ज़्यादा है तो आप स्मॉल क्वांटिटीज़ में परचेज करते हो। ये नॉर्मल ह्यूमन टेंडेंसी है जिसके वजह से जो price और डिमांड का जो फंक्शनल रिलेशनशिप है वो हमें क्या बताता है कि नॉर्मली कंज्यूमर्स क्या करते हैं, अगर price कम है तो डिमांड ज़्यादा करते हैं, अगर price ज़्यादा है तो डिमांड कम करते हैं। ये नॉर्मल टेंडेंसी है, जनरल ह्यूमन टेंडेंसी है कंज्यूमर्स की, जिसके वजह से हम बोल सकते हैं price और डिमांड का जो रिलेशनशिप है वो कैसा है, इनडायरेक्ट है, या जिसको मैं दूसरे वर्ड्स में बोलूँ तो इनवर्स रिलेशनशिप है। ये आपसे बहुत बार पूछा जाता है price और डिमांड का रिलेशनशिप कैसा है। Price और डिमांड का रिलेशनशिप आप इनवर्स बोल सकते हो, या इनवर्स को दूसरे ही वर्ड्स में आप सिंपल इंग्लिश में बोल सकते हो, इनडायरेक्ट बोल सकते हो। क्यों? क्योंकि price ज़्यादा तो डिमांड कम, Price कम तो डिमांड ज़्यादा। आप इसको, इसी चीज़ को बेटर इस चार्ट के थ्रू समझ सकते हो। फर्स्ट पॉइंट में देखिए, किसी प्रोडक्ट का Price ज़्यादा है, एरो अपवर्ड है, करेक्ट, Price का एरो ऊपर की तरफ जा रहा है, Price ज़्यादा है तो आपने उसकी डिमांड क्या कर दी, कम कर दी। जैसे से फॉर एग्जांपल ऑनियंस, ऑनियंस का Price बीच में बढ़ गया था तो लोगों ने क्या कर दिया, उसकी डिमांड करना कम कर दिया। दूसरी तरफ सेकेंड पॉइंट में देखिए, उसका एग्जैक्ट उल्टा लिखा हुआ है, Price कम, धीरे धीरे करके ऑनियंस का Price कम हो गया तो ऑटोमेटिकली ऑनियंस की डिमांड बढ़ गई। तो ये आपका Price और डिमांड का फंक्शनल रिलेशनशिप है जो कैसा है, इनवर्स है, इनडायरेक्ट है। क्यों इनवर्स है, क्यों इनडायरेक्ट है? क्योंकि दोनों जो एरोज हैं वो ऑपोजिट डायरेक्शन में है। अगर Price का एरो अपवर्ड जा रहा है तो डिमांड का एरो डाउनवर्ड जा रहा है, अगर Price का एरो डाउनवर्ड जा रहा है तो डिमांड का एरो अपवर्ड जा रहा है। यानी दोनों जो एरोज हैं वो ऑपोजिट डायरेक्शन में होने के वजह से इनका जो रिलेशनशिप है वो कैसा है, इनवर्स रिलेशनशिप है या इनडायरेक्ट रिलेशनशिप है। I hope सबको क्लियर हो चुका है Price एंड डिमांड का फंक्शनल रिलेशनशिप क्या है। कमिंग टू इसी चीज़ को, इसी फंक्शनल रिलेशनशिप को अगर मैं सिंबॉलिकली एक्सप्रेस करूं तो मैं कैसे एक्सप्रेस कर सकती हूँ, उसके लिए मैंने आपको दिया हुआ है D of X is equal to function of price of X. अब आप पूछोगे मैम ये सब क्या है, डी ऑफ एक्स क्या है? डी मतलब कि डिमांड, एक्स मतलब कि कोई भी कमोडिटी, एफ मतलब कि फंक्शन एंड पी मतलब ही Price है। तो यहाँ पे क्या है, किसी भी प्रोडक्ट का डिमांड किसके ऊपर डिसाइड होता है, किसके वजह से डिसाइड होता है, वो उस प्रोडक्ट के Price के वजह से डिसाइड होता है। ये बेसिकली सिंबॉलिकल फंक्शनल रिलेशनशिप है किसके बीच में, डिमांड और Price के बीच में। कमिंग टू आगे मैं आपको क्या करने वाली हूँ, अभी मैं इस चार्ट के थ्रू और एक डायग्राम के थ्रू आपको डिमांड और Price का फंक्शनल रिलेशनशिप बताने वाली हूँ, और साथ ही साथ आज के इस लेक्चर में मैं आपके सामने डिमांड कर्व को प्रेजेंट करने वाली हूँ फर्स्ट टाइम। ठीक है, सो अगर इस चार्ट की तरफ आप ध्यान से देखेंगे, कोई तो कमोडिटी है लेफ्ट हैंड साइड पे, उसके Price दिया हुआ है, पहले उसका Price 10 है, फिर 8 है, फिर 6 है, यानी धीरे धीरे करके उस कमोडिटी का Price क्या होता जा रहा है, कम कम होता जा रहा है। दूसरी तरफ सेकेंड राइट हैंड साइड आप देखेंगे तो किसी कमोडिटी की क्वांटिटी दी हुई है और वो क्वांटिटी कैसे होती जा रही है, इंक्रीजिंग होती जा रही है, करेक्ट। पहले उसकी क्वांटिटी 1 केजी थी, फिर 2 केजी हो गई, फिर 3 केजी हो गई एंड सो ऑन। तो क्या देखा जा रहा है, जैसे जैसे Price घट रहा है, पहले 10 था तो आपने 1 केजी डिमांड किया, 10 से Price कम हो गया, 8 हो गया, तो आपने क्या कर दिया, आपने डिमांड बढ़ा दी। पहले आप 1 केजी डिमांड करते थे, अब आपने डिमांड बढ़ा दी, 2 केजी कर दी। फिर Price फिर से और कम हुआ तो आपने डिमांड और बढ़ा दी, 2 केजी से 3 केजी कर दी। यानी सिंपली क्या बोला गया है, Price कम तो डिमांड ज़्यादा। यही चीज़ तो दिखाई है इस चार्ट में, करेक्ट। Price जैसे जैसे कम हो रहा है वैसे वैसे आप उस चीज़ की डिमांड बढ़ाते जा रहे हो। इसी चार्ट को मैंने डायग्रामेटिक फॉर्म में प्रेजेंट किया हुआ है।
अब ध्यान से देख सकते हैं इस डायग्राम में एक्स एक्सिस है एंड वाई एक्सिस है। एक्स एक्सिस पे मैंने क्या प्लॉट किया हुआ है, क्वांटिटी डिमांडेड। वाई एक्सिस पे मैंने क्या प्लॉट किया हुआ है, price. अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप पूरी पॉइंट्स को प्लॉट कीजिए, जो ये सारी आपने पॉइंट्स देखी थी 10 पे 1, 8 पे 2, ऐसे करके आप पूरा प्लॉट करेंगे तो आपको डिमांड कर्व दिखेगी। जो डिमांड कर्व जिसको हमने नाम दिया है DD curve, DD curve stands for demand curve. और डिमांड कर्व हमेशा कैसे रहती है, डाउनवर्ड स्लोपिंग। क्यों? क्योंकि price और डिमांड का जो रिलेशनशिप है वो इनडायरेक्ट है, इसके वजह से क्या होती है, आपकी डिमांड कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग होती है। ये इस चार्ट से पता चल रहा है एंड ये डायग्राम हमें बताता है कि अगर किसी चीज़ का price कम है तो आप क्या करते हो, उस चीज़ की डिमांड ज़्यादा करते हो, and vice versa. Vice versa यानी इसका एग्जैक्ट ऑपोजिट भी हो सकता है। अगर किसी चीज़ की डिमांड ज़्यादा है तो उसका price ऑब्वियस है कम होगा। ठीक है, I hope सबको क्लियर है मैं क्या समझाना चाहती थी आपको। Price एंड डिमांड का जो फंक्शनल रिलेशनशिप है वो बहुत ही क्लियर है। आगे आने वाले लेक्चर में, नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको क्या डिस्कस करूंगी, ये जो आप डिमांड कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग दिख रही है, ये डाउनवर्ड स्लोपिंग क्यों होती है, वो मैं आपको उसके अलग-अलग रीजंस हैं वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूंगी। सो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए because ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है, एंड सब्सक्राइब कीजिए अगर आप न्यू हैं तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।